आज मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी सुनाने वाला हूं। रिचर्ड जेम्स साठ साल की उम्र में bank लूटने की सोची और bank में जाकर काउंटर पे कैशियर को बताता है, bank लूटने आया हूं, एक डॉलर दे दो। सुनकर कैशियर डर गया, फटाक से एक डॉलर दे दिया। उसके बाद वो bank में ही बैठ गया, जैसे कुछ होने का इंतजार कर रहा हो। उतने में ही bank वालों ने पुलिस को बुला लिया। पुलिस इसको अरेस्ट करके ले गई। बाद में पता चला ये सब कुछ जानबूझकर किया है और उसका जेल जाने का मकसद था हेल्थ केयर फैसिलिटी पाना। जी हाँ, दरअसल जेम्स को ट्यूमर हो गया था और बाहर उसकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था। जेल जाने से उसको फ्री treatment मिली, अच्छा खाना मिला और इलाज भी उसका हो गया। लेकिन क्या ये इंडिया में पॉसिबल है? कमेंट में जरूर बताइएगा।